Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir Unlimited Study Zone. और यहाँ पर चला रहे हैं देखिए ट्रिक्स फॉर COMPLEX NUMBER। तो ट्रिक्स फॉर COMPLEX NUMBER का सी नंबर टू यानी क्लास नंबर टू अब यहाँ पे स्टार्ट करने जा रहे हैं। पिछले क्लास में हमने कुछ इंपॉर्टेंट टिक्स एंड टिप्स डिस्कस किए थे। अब आइए देखते हैं, अब जो हमारा सेगमेंट है वो इस बात से जुड़ा हुआ है। आपने सबने देखी होंगी ट्रायंगल इनइक्वालिटीज़, और ट्रायंगल इनइक्वालिटीज़ जो COMPLEX NUMBER में लगती है वो ये हुआ करती है कि दो COMPLEX NUMBER का सम का मैग्नीट्यूड जो होता है उनके इंडिविजुअल मैग्नीट्यूड से कम होता है। मतलब इनको नोट कर लीजिए आप लोग कहीं कॉपी में, Z one plus Z two का mod is less than और equal to mod of Z one plus mod Z two, Z one plus Z two is greater than mod of Z one minus mod Z two, Z one minus Z two का mod is less than mod Z one plus mod Z two, and Z one minus Z two individual mod is less than Z one minus Z two का मॉड। ओके, और इनसे बेस्ड काफ़ी सारे क्वेश्चन आते हैं जिनमें आपको काफ़ी सारा टाइम लगता है, स्पेशली मुझे भी बहुत टाइम लगता है। तो अब मैं कुछ ट्रिक्स आपके सामने लेके आ रहा हूँ, बस उनको आपको याद कर लेना, रट लेना है, कुछ सोचना नहीं आगे पीछे दाएँ बाएँ, आपको उनको याद कर लेना है। और यदि इससे क्वेश्चन आता है तो बहुत आसानी से हो जाएगा। चलिए देखते हैं, तो पहली ट्रिक देखते हैं। तो आज मोस्टली हम लोग ट्रिक ही डिस्कस करने जा रहे हैं, यहाँ पे ट्रिक्स डिस्कस करेंगे COMPLEX NUMBER की। ओके, तो ट्रिक्स किस पे रहेंगी? Maximum and minimum values. Okay, minimum values आपने देखी होंगी ना, जेड माइनस वन की maximum value, Z plus two की मैक्सिमम वैल्यू, इस तरीके की कुछ ट्रिक्स आपके पास रहेंगी। तो क्या रहेगा स्ट्रक्चर? स्ट्रक्चर ये रहेगा आपके पास में, if mod of z plus a, okay, mod of z plus a less than, पहले मैं लेस की बता रहा हूँ फिर मैं ग्रेटर की बताऊंगा, लेस देन और equal to b, okay, mod of less than a जो है लेस देन और इक्वल टू बी है, तो आपको बताना है then, then maximum and minimum value, maximum and minimum value किसकी बतानी है? मैक्सिमम एंड मिनिमम वैल्यू आप बतानी है आपको mod of z plus c की वैल्यू आपको बतानी है। ओके, तो mod of z plus c की आपको मैक्सिमम एंड मिनिमम वैल्यू आपको बतानी है। देखिए यहाँ पर मैं सारी चीज़ें पॉजिटिव में लेके बात कर रहा हूँ, मतलब ए बी सी जो सब कुछ है यहाँ पे क्या है, पॉजिटिव है। ओके, तो मैक्सिमम एंड मिनिमम वैल्यू आपको बतानी है किसकी, जेड प्लस सी की। इसको एक लाइन में लिख लेते हैं ना, कैसा रहेगा, नीचे तो काफ़ी जगह है। Okay, so you need to tell me maximum and minimum value of mod of z plus c. देखिए कैसे निकालते हैं, तो इसका फॉर्मूला आप रट लीजिए। देखिए तीन चीज़ें आपके पास में, ए है, बी है और सी है। ओके, ए पुराना मेहमान, बी पुराना मेहमान और सी जो है आपका नया मेहमान है, ठीक है ना। तो देखिए सबसे पहले ए था, तो आहा भाई पर सबसे पहले तो बात तो कर लूँ कौन सी वैल्यू दे रहा हूँ मैं आपको। तो सबसे पहले लिखिए अपनी कॉपी में मैक्सिमम वैल्यू। तो मैक्सिमम वैल्यू के लिए क्या ट्रिक लगाएंगे आपने, देखिए मैक्सिमम वैल्यू के लिए ए है और बी है। ओके, तो ए और बी दोनों को ऐड कर दिया और जो सी आया है उसको आपको क्या करना है, माइनस करना है। तो मैक्सिमम वैल्यू के लिए सी को क्या करेंगे आप, माइनस करेंगे, ठीक है ना। मैक्सिमम वैल्यू के लिए सी को क्या करेंगे आप, माइनस करेंगे, ठीक है।
ये हो गई आपके पास में maximum value. Z plus A less than और इक्वल टू बी है तो आपकी मैक्सिमम वैल्यू जो निकली कितनी, A plus B minus C. याद कर लीजिए इसको, A plus B minus C, A plus B minus C. और अगर आप मिनिमम वैल्यू की बात कर रहे हैं, अगर आप मिनिमम वैल्यू की बात कर रहे हैं तो देखिए क्या होगा, ये वाली चीज़ नहीं बदलती है तो हमेशा प्लस ही रहेगी। ओके, मिनिमम वैल्यू की यदि आप बात कर रहे हैं तो आप साइन चेंज कर दीजिए, ए हो जाएगा माइनस में और सी हो जाएगा प्लस में, तो minus of A plus B plus C, minus of A plus B plus C, ये साइन चेंज हो जाएगा, एंड वालों का बीच वाला बिल्कुल सेम रहेगा। ओके, तो एक बार मैं फिर से आपको मेमोराइज करा देता हूँ, याद कर याददाश्त अपनी तेज कर लीजिए। अगर z plus A less than और इक्वल टू बी है तो मैंने किसकी वैल्यू पूछी आपसे, mod of z plus C की मैक्सिमम वैल्यू मैंने आपसे पूछी, तो मैक्सिमम वैल्यू तो बहुत ही आसान है, a plus B minus C, और आपने जो मिनिमम वैल्यू बताई है वो कितनी बताई है, माइनस ए प्लस बी और प्लस का कितना सी, ठीक है ना। तो <clears throat> इस तरीके से आप जो है इसमें शुरुआत के दो प्लस हैं और इसमें शुरुआत लास्ट के दो प्लस हैं, ठीक है ना। तो याद रखिएगा प्लस प्लस माइनस और इसमें क्या है माइनस प्लस प्लस। इस तरीके से भी आप याद कर सकते हो। देखो याद तो करना पड़ेगा और आपको जो तरीका अच्छा लगे आप उससे याद कर लो, ठीक है ना। चलो तो फिर एक क्वेश्चन हो जाए तो जिससे कि समझ में आए कि ये ट्रिक काम कैसे करती है। चलिए देखिए आपके पास में मान लीजिए कोई स्ट्रक्चर दी गई है, क्वेश्चन दिया गया है कि mod of Z plus four is less than और इक्वल टू थ्री। ओके, ये दिया गया है mod of Z plus four is less than और इक्वल टू थ्री दिया गया है। तो आपको बोला गया है कि किसकी वैल्यू बतानी है, तब आपको बतानी है कि maximum value mod of Z plus four less than और इक्वल टू थ्री है, तो आपको वैल्यू बतानी है किसकी, जेड प्लस वन की कौन सी वैल्यू बतानी है, मैक्सिमम एंड मिनिमम, ठीक है ना। जेड प्लस वन की वैल्यू बतानी है कौन सी, चलो यहीं पर बना देता हूँ, मैक्सिमम और मिनिमम दोनों वैल्यू। तो सबसे पहले पहचान कर लो ये क्या होता है, ए, ये होता है बी और ये होता है सी। तो ए है कितना फोर, बी कितना है भाई थ्री है, और सी कितना है अपने पास में, सी है अपने पास में वन। तो क्या रूल होता है पहला, प्लस प्लस माइनस, यानी कि ए का प्लस और बी का प्लस और सी का माइनस, और दूसरा क्या होता है minus minus plus plus minus A plus B और प्लस का सी। तो देखिए मैक्सिमम वैल्यू कितनी होगी, ए और बी को जोड़ दीजिए, चार प्लस तीन सात और एक, तो आंसर मैक्सिमम वैल्यू कितनी आ गई छः। और मिनिमम वैल्यू निकाल दीजिए तो माइनस का चार, ओके, प्लस का तीन और माइनस का देखिए प्लस का एक हो जाएगा, ओके, माइनस प्लस प्लस, तो माइनस चार और प्लस का चार, तो आंसर कितना आ गया अपने पास में जीरो। आंसर कितना आ जाएगा यहाँ पे जीरो। तो मैक्सिमम वैल्यू छः है और मिनिमम वैल्यू कितनी है यहाँ पे जीरो। तो यहाँ पर आप इसकी रेंज भी बना सकते हो कि जेड प्लस वन जो है वो कहाँ से कहाँ लाई कर रहा है, मिनिमम वैल्यू ज़ीरो है और मैक्सिमम वैल्यू कितनी है छः है। तो यस, इसकी मैक्सिमम वैल्यू आपने कितनी निकाल दी, सिक्स निकाल दी है। ओके, मिनिमम वैल्यू कितनी आ गई है जीरो। डन। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक और क्वेश्चन देखते हैं, कॉन्फिडेंस आएगा, प्रैक्टिस होगी तो। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है second point, Z plus five Mod of z plus five less than or equal to six है तो भाई ए की तलाश हो गई, ए है पाँच, बी कितना है सिक्स है। तो आपसे कह रहा तो वैल्यू बतानी है, तो किसकी वैल्यू बतानी है, mod of z plus two की आपको बतानी है, मैक्सिमम एंड मिनिमम, ठीक है ना। तो आपको मैक्सिमम और मिनिमम है दोनों वैल्यू एक ही टाइम में निकलवा रहा हूँ, मैक्सिमम भी और मिनिमम भी। चलिए, तो सी कितना आपके यहाँ पे देखिए, सी आपने देख लिया है टू, तो मैक्सिमम कितनी होती है ए प्लस बी माइनस का सी, और मिनिमम कितनी होती है माइनस ए, बीच का साइन अनचेंज रहता है, यहाँ भी माइनस सी। ओके, तो मैक्सिमम वैल्यू निकालते देखिए, मैक्सिमम निकलेगी पाँच और छः माइनस दो, यानी कि ग्यारह माइनस दो कितना हो गया नाइन। और मिनिमम वैल्यू कितनी निकलेगी देखिए, माइनस का पाँच है और प्लस का छः और माइनस का दो, तो पाँच और दो सात, माइनस का और छः में से सात गए तो कितना आएगा यहाँ पे, एक मिनट एक मिनट एक minute, okay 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 okay, हाँ ठीक है, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर जो है <clears throat> मिनिमम वैल्यू जो निकलती है माइनस का a plus b plus c होती है ना, हाँ भाई ये गलती हमने कर दी थी, इस वजह से मान आंसर ही मैच नहीं हो रहा था। माइनस का a plus b plus c, याद रखिएगा पहला निगेटिव और दूसरे दोनों बात के पॉजिटिव होते हैं, इसमें दो शुरू के पॉजिटिव, लास्ट वाला निगेटिव, और इसमें इसमें क्या होते हैं दोनों लास्ट के पॉजिटिव और पहला वाला निगेटिव। बस थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, पहला वाला है a plus b minus c, okay, a plus b minus c, इसमें ये हुआ करते हैं, ठीक है ना। और सेकंड वाले में क्या हुआ करता है, सेकंड वाले में देखिए ए माइनस का ए हो जाता है और ये प्लस का सी हो जाता है, ओके, और इसका साइन चेंज नहीं होता है, तो ये रहेगा, याद रखिएगा, ठीक है ना। हाँ <clears throat> ठीक है, तो क्या हो जाती है a minus a plus b plus c, minus a plus b plus c, clear. इसमें शुरू के दो पॉजिटिव और इसमें लास्ट के दो पॉजिटिव, ऐसे भी याद रख सकते हो। तो minus five plus six plus two, six plus two कितना होता है eight, eight minus five equal to कितना हो गया थ्री। तो इसकी जो मिनिमम वैल्यू आएगी वो कितनी आ जाएगी, थ्री आ जाएगी। तो इस तरीके से आप जो है मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू यहाँ पर निकाल सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो ये थी शॉर्ट ट्रिक कॉम्प्लेक्स नंबर के लिए, मैक्सिमम मिनिमम के लिए। याद रखिएगा कि जो वैल्यूज़ आपकी निकलती हैं वो क्या निकलती हैं, मैक्सिमम वैल्यू जो आपकी निकलती है वो निकलती है a plus b minus c, a plus b minus c, और जो मिनिमम वैल्यू निकलती है वो कितनी निकलती है, वो निकलती है माइनस ए और प्लस का बी और प्लस का सी, ठीक है ना। याद करने का तरीका, शुरू के दो पॉजिटिव, लास्ट का एक निगेटिव, और शुरू का एक निगेटिव, लास्ट के दो पॉजिटिव। तो मैक्सिमम में पहला पॉजिटिव रहेगा, मिनिमम में पहला निगेटिव रहेगा, ठीक है ना। चलिए डन।